Hello everyone, I am shruti Gupta और आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं variables in C++, यानी C++ में हम variables कैसे क्रिएट करते हैं, कैसे उसका यूज़ करते हैं, कैसे user से वैल्यूज़ इनपुट कराते हैं। प्रैक्टिकली आज ये सब हम इस वीडियो में देखेंगे। किसी भी प्रोग्राम में डेटा को स्टोर करने के लिए variables का यूज किया जाता है, यानी variables वो नेम्ड मेमोरी लोकेशंस हैं जहां हम कुछ वैल्यू स्टोर करके रख सकते हैं और इन variables की वैल्यू थ्रू आउट the program हम चेंज कर सकते हैं। इसकी कोई फिक्स वैल्यू नहीं होती है। जैसे अलजेब्रा में पढ़ा होगा आपने, x y z कोई भी हम variable मान लेते हैं और उसको हम यूज़ करते हैं। इसी तरीके से प्रोग्रामिंग में भी हम किसी variable को declare कर सकते हैं और उसको यूज़ कर सकते हैं। तो variable declaration क्या है? variable declaration वह स्टेटमेंट कहा जाता है जिसमें हम कंपाइलर को बताते हैं कि हमारा variable नेम क्या है और ये variable किस डेटा टाइप को बिलोंग करता है। डेटा टाइप्स कौन कौन से हैं ये हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था। जिन लोगों ने नहीं देखा है डेटा टाइप्स पर वीडियो, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप जाकर पहले वो वीडियो चेक करिए कि बेसिक डेटा टाइप C++ में क्या होते हैं। तो variable declare करते समय उसका सिंटैक्स हम क्या यूज करते हैं, data type space variable name. Variable का नेम क्या होता है? आइडेंटिफायर होता है। हमने डिस्कस किया था कि आइडेंटिफायर्स क्या होते हैं। आइडेंटिफायर्स के कुछ रूल्स भी थे, जैसे जब भी हम कोई variable नेम declare करते हैं तो वह हमेशा अल्फ़ाबेट या अंडरस्कोर साइन से स्टार्ट होना चाहिए, उसके बाद ही उसमें हम कहीं डिजिट यूज़ कर सकते हैं। कोई स्पेशल सिंबल इसमें यूज़ नहीं किया जा सकता है अंडरस्कोर के अलावा। इसके अलावा इसमें ब्लैंक स्पेस नहीं दिया जा सकता है। कैपिटल नेम और स्मॉल लेटर में लिखे गए नेम अलग अलग होते हैं, तो ये चीज़ें यहाँ ध्यान रखनी है। जैसे यहाँ हमने एग्जाम्पल लिया है, कुछ variables हमने डिस्कस किया है, declare किया है, जैसे इंट नम। इंट यहाँ क्या है? Data type. Integer data type की जो प्रॉपर्टी है वह प्रॉपर्टी इस variable की होगी, यानी नम variable होल नंबर होगा, इसमें नेगेटिव या पॉजिटिव वैल्यू स्टोर की जा सकती है। साथ ही साथ इसका एक रेंज था इंटीजर का, उस रेंज के अंदर जो भी वैल्यू आएगी वह इस variable में स्टोर हो सकती है। इसी तरीके से कैरेक्टर डेटा टाइप का हमने एक variable declare किया है ch। ch के अंदर हम कैरेक्टर टाइप के किसी भी वैल्यू को एंटर करा सकते हैं।
अब देखें initialization of a variable. Initialization क्या होता है? जब हम variable declare करते हैं तो उसकी कोई इनिशियल वैल्यू नहीं होती है। जैसे लास्ट एग्जांपल में हमने declare किया था इंट num, num की कोई इनिशियल वैल्यू नहीं थी। अगर उसकी वैल्यू को हम प्रिंट करना चाहें या यूज करना चाहें तो वह गार्बेज वैल्यू प्रिंट होगी या गार्बेज वैल्यू यूज होगी। इसलिए जब किसी variable को हम इनिशियली किसी वैल्यू से असाइन करना चाहते हैं तो वह इनिशियलाइजेशन कहलाता है। जैसे यहाँ हमने एक variable declare किया है इंट I, variable हमारा नेम क्या है I equal to 10, यानी इस variable की वैल्यू क्या होगी 10। एक्चुअली ये होगा क्या, रैम में एक variable क्रिएट हो जाएगा, रैम में एक मेमोरी स्पेस रिजर्व हो जाएगा, किसके लिए, आई के लिए, और उस मेमोरी स्पेस में वैल्यू क्या स्टोर होगी 10। variable की वैल्यू आप ध्यान रखें कभी भी चेंज हो सकती है, हम उसे प्रोग्राम में कहीं भी चेंज कर सकते हैं। तो जब भी हम नई वैल्यू स्टोर कराएंगे ये वैल्यू डिलीट हो जाएगी और उसकी जगह नई वैल्यू यहाँ स्टोर हो जाएगी, यानी एक बार में किसी variable में एक ही वैल्यू स्टोर हो सकती है। अब चलिए देखते हैं प्रैक्टिकली variables हम कैसे क्रिएट करते हैं, कैसे उसकी वैल्यू को डिस्प्ले करते हैं। तो C++ का ये जो स्ट्रक्चर हमने डिस्कस किया था, मैंने पहले ही हेडर फाइल इंक्लूड कर ली है, मेन फंक्शन declare कर दिया है और CLR SCR function भी लगा दिया ताकि स्क्रीन क्लियर हो जाए। अब हम variable को declare करें। सपोज एक variable मैं लेने जा रही हूँ यहाँ int i और इसकी वैल्यू को हम प्रिंट करें cout i। जब variable की वैल्यू को हम प्रिंट करना चाहते हैं तो उसको हम डबल कोट्स के अंदर नहीं लिखते हैं, तो इसलिए हमने क्या लिखा cout i and last में हम लगा दें अपना getch function. तो C++ का सिंपल कैसे प्रोग्राम बनाते हैं ये आप देख चुके हैं। अब इसको रन करें तो आप देख सकते हैं यहाँ क्या प्रिंट हो रहा है 7588, यानी यह कोई भी गार्बेज वैल्यू प्रिंट कर रहा है। तो जैसे मैंने बताया था कि अगर variable को इनिशियलाइज नहीं किया जाए तो यह कोई भी वैल्यू प्रिंट करेगा। तो ज़रूरी नहीं है कि इनिशियलाइजेशन हम इसी लाइन में करें। अगर यहाँ हम लिख दें i equal to 10 तो यहाँ इसकी इनिशियल वैल्यू क्या हो जाएगी 10। अब इसको अगर हम कंपाइल करें, रन करें तो ये आप देख सकते हैं यह क्या प्रिंट कर रहा है 10। अगर इनिशियलाइजेशन सेम लाइन में करना चाहें, सॉरी, Include iostream.h। लेकिन अगर इनिशियलाइजेशन हम सेम लाइन में भी करना चाहें तो हम कर सकते हैं, हम यही लिख सकते हैं i equal to 10 और सपोज इसको मैं ये लाइन डिलीट कर रही हूँ। अब अगर फाइल को हम सेव करें, कंपाइल करें और रन करें तो देख सकते हैं आउटपुट हमारा क्या आ रहा है, 10। तो इनिशियलाइजेशन जरूरी नहीं है कि सेम लाइन में हो या नेक्स्ट लाइन में भी जाकर इनिशियलाइजेशन किया जा सकता है। अब अगर मैं प्रोग्राम बनाऊं सपोज दो नंबर्स को ऐड करने का, तो यहाँ कमेंट एंट्री में चेंज कर दे रही हूँ टू ऐड टू नंबर्स, यानी ये प्रोग्राम किस लिए है, दो नंबर्स को ऐड करने के लिए। अब यहाँ मैं कुछ variables declare कर रही हूँ। सपोज a, अगर आप एक से ज़्यादा variable डेटा declare करना चाहते हैं एक ही डेटा टाइप का, तो आप सेम लाइन में भी लिख सकते हैं, कॉमा से उसको सेपरेट करना होगा। अगर मैं चाहूँ तो मैं तीन लाइन में लिख सकती हूँ, int a semicolon, int b semicolon, int c semicolon, या तो हम सेम लाइन में ही तीनों variables declare कर सकते हैं। अब इनमें सपोज a की वैल्यू मैं दे दूँ 4, b की वैल्यू दे दूँ 5 और c equal to a plus b, तो ये क्या करेगा, c की वैल्यू a plus b के इक्वल हो जाएगी और मैं c की वैल्यू किसी मैसेज के साथ प्रिंट करना चाहती हूँ, sum is c। C क्योंकि इसकी वैल्यू प्रिंट करानी है मुझे, मैं इसको डबल कोट्स में नहीं लिख रही हूँ। अगर हम अलग लिख रहे हैं तो यहाँ वापस लेस देन लेस देन साइन आपको यूज करना होगा। तो यह प्रोग्राम है जिसके थ्रू दो नंबर्स को हम ऐड कर रहे हैं। रन, आप देख सकते हैं यहाँ आउटपुट आ रहा है सम इज 9। ठीक है, तो इस तरीके से किसी दो नंबर्स को हम ऐड कर सकते हैं या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं या मल्टीप्लाई करना चाहें तो यहाँ हम इनटू साइन यूज कर सकते हैं। इनटू साइन यूज होता है मल्टीप्लिकेशन के लिए। तो ये यहाँ, लेकिन जब भी हम c की वैल्यू को प्रिंट कराएंगे ये क्या प्रिंट होगा, 9। यानी अगर हम दो नंबर्स को प्रिंट करना चाहें तो ये हमेशा 4 एंड 5 ही ऐड करेगा। इसके अलावा अगर हमें चेंज करना है तो वापस हमें कोडिंग में जाकर चेंज करना होगा। लेकिन अगर वैल्यू हम user से रीड करना चाहते हैं तो हम कैसे करें, इसके लिए मैं आज बताना चाह रही हूँ। cout statement हमने यूज़ किया था किसी मैसेज को प्रिंट करने के लिए। अब अगर यहाँ cout statement use करें, एंटर अ नंबर, ठीक है। अब अगर वैल्यू हमें रीड करनी है, अगर मैं user से इनपुट करा के और फिर उन दो नंबर को रीड ऐड करना चाहूँ तो हम cin statement use करते हैं। cin statement use होता है किसी variable की वैल्यू को रीड करने के लिए। cout screen पर प्रिंट करता है जबकि cin value को रीड करता है। तो cout, अब मैं दूसरा नंबर एंटर कराना चाह रही हूँ, enter another number, cin greater than greater than sign आपको लगाना होगा b। यानी अब क्या होगा, a और b की वैल्यू user अपने हिसाब से कुछ भी दे सकता है और उन दो नंबर्स को लेकर वैल्यू को ऐड किया जा सकता है। अब इसे हम कंपाइल कर लें।
प्रोग्राम को रन करने पर आप देख सकते हैं कि cout जो हमने लिखा था एंटर अ नंबर, ये मैसेज डिस्प्ले हो रहा है। यहाँ हम कोई भी नंबर डालें, सपोज 32, एंटर प्रेस करें तो अब आ रहा है एंटर अनदर नंबर जो हमने अगले cout statement में देखा था। सपोज हमने लिखा 54, तो यहाँ a की वैल्यू क्या हो गई 32 और b की वैल्यू क्या हो गई 54। अब एंटर प्रेस कर रहे हैं तो हमें कैलकुलेटेड रिजल्ट दिखा रहा है सम इक्वल टू 86। 86 क्या है, c की वैल्यू। तो यहाँ जो पहला नंबर हमने डाला था वो वैल्यू कहाँ गई थी, a variable में। दूसरा जो नंबर डाला था वो b variable में, और इन दोनों variable को ऐड करके रिजल्ट कहाँ स्टोर हो रहा था, c के अंदर, और c की वैल्यू को हम प्रिंट करा रहे थे। इसी तरीके से आप सपोज अगर इन दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करना चाहते हैं तो आप यहाँ ऑपरेटर चेंज कर सकते हैं। ऑपरेटर पर मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगी जिसमें सभी ऑपरेटर्स के बारे में डिस्कस किया जाएगा। सपोज अब इन दो नंबर को अगर हम मल्टीप्लाई करना चाहते हैं तो c equal to a asterisk sign multiplication के लिए होता है। तो <clears throat> और यहाँ मैं मैसेज चेंज कर दूँ, सम की जगह मैं यहाँ प्रोडक्ट कर देती हूँ, प्रोडक्ट is C। अब इस फाइल को सेव कर लें, compile, okay, and then run. Enter a number, suppose 5, enter another number 2 and product is 10। इसी तरीके से हम कोई भी प्रोग्राम बना सकते हैं। सबसे पहले हमें ये सोचना होगा कि हमें प्रोग्राम के हिसाब से कौन कौन से variable लेने हैं। जैसे अगर हम सर्कल का एरिया कैलकुलेट करें तो सर्कल का एरिया कैलकुलेट करने का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. यानी एरिया के लिए हमें आर की वैल्यू मालूम होनी चाहिए, रेडियस की वैल्यू मालूम होनी चाहिए। तो हम रेडियस एंटर कराएंगे और कैलकुलेटेड रिजल्ट स्टोर करने के लिए हमें एक और variable चाहिए, एरिया। तो दो variable लेकर हम इस तरह के प्रोग्राम्स बना सकते हैं। तो इसी तरीके के प्रोग्राम्स मैं सिंपल प्रोग्राम्स आपको अभी एक एक्सरसाइज में दूंगी, आप उन प्रोग्राम्स को बनाएं और अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो आप नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में लिखें। मैं एक और चीज़ बताना चाहती हूँ, यहाँ जैसे हम लोगों ने इंट डेटा टाइप का यूज़ किया, यानी होल नंबर को सिर्फ हम यूज़ कर रहे हैं, लेकिन अगर हमें पॉइंट वाली वैल्यू चाहिए तो हम यहाँ क्या कर सकते हैं, फ्लोट, यानी मैंने डेटा टाइप चेंज कर दिया तीनों variable का। अब इसको हम रन करके देखें, सेव, कंपाइल एंड रन। अब यहाँ मैं पॉइंट वाली वैल्यू डाल सकती हूँ, सपोज 7.45, दूसरा नंबर डालूँ 3.56। अब यहाँ देख सकते हैं कि कैलकुलेटेड रिजल्ट हमारा ऐसा आ रहा है पॉइंट में। क्यों? क्योंकि हमने फ्लोट डेटा टाइप का यूज़ किया है। तो ऐसे प्रोग्राम में जहाँ हमें लगता है कि हमारा कैलकुलेटेड रिजल्ट पॉइंट में आने वाला है, हम वहाँ फ्लोट का यूज़ कर सकते हैं। तो फ्लोट या डबल कोई भी हम यूज़ कर सकते हैं, यानी कोई भी नंबर अगर स्टोर कराना है तो हम या तो इंट, फ्लोट या डबल किसी का यूज़ कर सकते हैं। अब मैं आपको कुछ एक्सरसाइज क्वेश्चंस दे रही हूँ जो आप C++ program के थ्रू बना सकते हैं। जैसे पहला प्रोग्राम है रेक्टेंगल का एरिया कैलकुलेट करना। तो रेक्टेंगल का एरिया कैलकुलेट करने के लिए हम क्या फॉर्मूला लगाते हैं, area equal to L into B। यानी इस प्रोग्राम में हमें कम से कम तीन variable की ज़रूरत होगी, दो variable जो लेंथ और ब्रेथ एंटर करवाएगा और तीसरा एरिया जिसमें हम रिजल्ट स्टोर करेंगे। इसी तरीके से पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल, इसका प्रोग्राम बना सकते हैं। पेरीमीटर के लिए सॉरी ये एरिया नहीं, ये पेरीमीटर हो जाएगा। Perimeter equal to 2 into L plus B। यहाँ L plus B को फर्स्ट ब्रैकेट में रखा है, क्यों? क्योंकि हम चाहते हैं कि यह कैलकुलेशन पहले हो जाए, L plus B पहले हो जाए, फिर जो वैल्यू आएगी उसको 2 से मल्टीप्लाई करना है, तो यहाँ हम उसका यूज़ कर सकते हैं। यहाँ आप एरिया की जगह पेरीमीटर कर लीजिएगा। तीसरा है एरिया ऑफ सर्कल, यानी एरिया कैलकुलेट करने के लिए पाई आर स्क्वायर यूज़ करते हैं सर्कल का एरिया कैलकुलेट करने के लिए। तो हमने क्या किया है, यहाँ पाई की वैल्यू लिख दी है और आर स्क्वायर का मतलब क्या हुआ, are into are. तो इस तरीके से सर्कल का एरिया भी कैलकुलेट कर सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम आए आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए कि क्या दिक्कत आ रही है। और अगर यह वीडियो आपको समझ में आई तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें, साथ ही अपने नोटिफिकेशन बटन को ऑन करें। अगले वीडियो में मिलते हैं ऑपरेटर्स के।